Hello MSc, welcome back to my channel. तो आज हम आगे को कंटिन्यू करते हैं हमारा लेक्चर। तो देखिए रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी हमने स्टार्ट की थी, लेक्चर नंबर फोर्थ पे हम पहुँच गए हैं और आज के लेक्चर पे हमने बात करना है selection rule for a Raman spectroscopy. Raman spectroscopy के लिए हम लोग क्या सिलेक्शन रूल लेते हैं, ओके। तो देखो हम चीजों को बहुत इजी वे में पढ़ेंगे, बहुत सिंपल भी टॉपिक है, हम एग्जाम्पल की हेल्प से भी चीजों को और क्लियर करेंगे, ओके। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को, ठीक है। तो देखो ना, आपको एक चीज तो पहले आपको पता है कि रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी और आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी एक दूसरे के सिमिलर है। क्यों सिमिलर है? क्योंकि ये दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या बात करते थे, दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी मॉलिक्यूल्स के वाइब्रेशन और मॉलिक्यूल के रोटेशन की बात करते थे। मतलब देखो दोनों आपको पता है स्पेक्ट्रोस्कोपी में क्या होता है, आप अपने मॉलिक्यूल को इरेडिएट करते हैं किसी रेडिएशन से, और अगर आप आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी की बात करेंगे तो आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में क्या करेंगे, सपोज ये आपका एक सैंपल मॉलिक्यूल है तो इस सैंपल मॉलिक्यूल को इरेडिएट करेंगे पर्टिकुलरली कौन सी रेडिएशन से, इंफ्रारेड रेडिएशन से, ओके। और सिमिलरली अगर हम लोग रमन के केस में बात करेंगे तो रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी में क्या करेंगे, यही आपका सैंपल मॉलिक्यूल हो गया, इस सैंपल मॉलिक्यूल को क्या करेंगे, इरेडिएट करेंगे, पर कौन सी रेडिएशन से, यहाँ पर आप मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन या फिर आप लेजर बीम का यूज कर सकते हैं, ओके। अब आप बताइए कि दोनों, ये आपकी आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में आप ऐसा करते हैं, यहाँ पर आप ये रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी में ऐसा करते हैं, ओके। तो आपको पता है ना कि दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी किस पे बात करती है, दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी मॉलिक्यूल के वाइब्रेशन और रोटेशन की बात करती है। मतलब ये दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी ये बोलती हैं कि जैसे आप अपने मॉलिक्यूल, ये आपका मॉलिक्यूल है, जैसे मैं बोलूं H2 आपका मॉलिक्यूल है, तो आपको पता है H2 कैसे बना होगा, एक आपके पास हाइड्रोजन एटम होगा, दूसरा भी आपके पास हाइड्रोजन एटम होगा, ये दोनों जब एक दूसरे से बॉन्डिंग करेंगे तब जाके तो ये H2 बनाएँगे। तो दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी ये बोलती है कि जब वो सपोज आपके पास जो मॉलिक्यूल है इस पर जब आप रेडिएशन डालते हैं तो इस मॉलिक्यूल में जो एटम्स हैं, एटम्स के बीच में जो बॉन्ड है, इस बॉन्ड में क्या होने लगता है, वाइब्रेशन और क्या होने लगता है, रोटेशन होने लगता है। ये चीज समझ में आई कि दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी मॉलिक्यूल के वाइब्रेशन और रोटेशन की बात करते हैं, ये दोनों आईआर भी रमन भी दोनों सेम चीज के बारे में बात करते हैं, ओके। बट इससे हमें सिलेक्शन रूल का क्या करना है, तो देखो आपको पता है ना मॉलिक्यूल के वाइब्रेशन की वजह से तो हमको सारा स्पेक्ट्रा वगैरह मिलेगा। तो आपने क्या करना होता है, आपने बस दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी में ये चेक करना होता है कि आपका जो मॉलिक्यूल है, सपोज मैंने आपको ए एक्स वाई कोई मॉलिक्यूल दे दिया और बोला कि बताइए इसमें कितने नंबर के वाइब्रेशन पॉसिबल है, अगर वाइब्रेशन पॉसिबल है कि कितने नंबर के पॉसिबल है ये आपको पता चलेगा, तभी तो आप स्पेक्ट्रा वगैरह ड्रॉ कर सकते हैं। तो आपने क्या करना होता है, दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर जो आपका गिवन मॉलिक्यूल होता है उसमें आपको टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन को कैलकुलेट करना होता है, तभी तो आप स्पेक्ट्रा बनाएँगे। तो टोटल नंबर के ऑफ वाइब्रेशन भी कैलकुलेट करना मैंने आपको बताया था कहाँ, जब मैंने आपको आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात बताई थी। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम की वजह से हम किसी भी मॉलिक्यूल में टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन को कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ में आई इतनी चीज कि टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन को आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of degree of freedom. But आपको ये भी पता है कि वाइब्रेशन आपके कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के। एक होता है, ध्यान से सुनेगा, एक वाइब्रेशन होता है आपका स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन, एक वाइब्रेशन होता है आपका बेंडिंग वाइब्रेशन। इतनी चीज क्लियर है।
अब देखो, मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर आपको किसी भी मॉलिक्यूल के टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन मिल गए तो उसमें आपको कैसे पता चलेगा कि उस टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन में से कितने नंबर के आपके स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन होंगे और कितने नंबर के आपके बेंडिंग वाइब्रेशन होंगे ओके तो आपने क्या करना है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी आईआर के केस में बता चुकी हूँ डिग्री ऑफ़ फ्रीडम की हेल्प से कैसे आप कैलकुलेट करेंगे कि किस मॉलिक्यूल में टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन कितने, अगर टोटल नंबर ऑफ़ कैलकुलेट होगी तो सिंपल है आपको स्ट्रेचिंग और बेंडिंग को कैलकुलेट करना ओके तो देखो होता क्या है कि अगर मैं आपको सिंपली बोलूँ कि अगर आपने कोई भी आपके पास ए एक्स टू टाइप का मॉलिक्यूल है, इसके लिए आपने टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन निकाल दी कि इसमें टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन कितने हैं? फोर और आपको पता चला कि इसमें दो तो आपके स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है और दो आपके बेंडिंग वाइब्रेशन है। तो आपने इस ए एक्स टू टाइप के मॉलिक्यूल के लिए टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन और साथ ही साथ उनको क्लासिफाई भी कर दिया कि वाइब्रेशन कौन सा है ओके बट ज़रूरी चीज़ जो है वो आपको ये है कि कौन सा वाइब्रेशन आपका एक्टिव वाइब्रेशन है, कौन सा वाइब्रेशन आपका इनएक्टिव वाइब्रेशन है। अब एक्टिव वाइब्रेशन और इनएक्टिव वाइब्रेशन क्या हुआ? देखो एक्टिव वाइब्रेशन जो होगा ना, उसी का आप स्पेक्ट्रा ड्रॉ कर सकते हैं। इनएक्टिव वाइब्रेशन के लिए स्पेक्ट्रा आप ड्रॉ नहीं कर सकते। आपने ना आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के केस में ये टर्म भी सुना होगा कि आप आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में बोलते हैं कि ये वाला वाइब्रेशन मेरा आईआर एक्टिव है, ये वाला वाइब्रेशन मेरा आईआर इनएक्टिव है। क्यों बोलते हैं ये चीज़? ये चीज़ हमको ये बताती है कि कौन सा वाइब्रेशन के लिए आप स्पेक्ट्रा ड्रॉ कर सकते हैं, उसके लिए आप फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं, कौन से वाइब्रेशन के लिए स्पेक्ट्रा ड्रॉ नहीं होते, ओके? तो सेम चीज़ जैसे आपने आईआर में की थी, सेम चीज़ आपको किसके लिए करनी है? रमन के लिए। यानी कि रमन के लिए भी अगर आप क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन निकालेंगे तो आपको ये चेक करना होगा कि उन टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन में से कौन सा वाइब्रेशन आपका रमन एक्टिव है और कौन सा वाइब्रेशन आपका रमन इनएक्टिव है। ये हम क्यों चेक कर रहे हैं? क्योंकि रमन एक्टिव वाइब्रेशन ही आपका स्पेक्ट्रा ड्रॉ कर सकते हैं, रमन इनएक्टिव वाइब्रेशन आपका स्पेक्ट्रा ड्रॉ नहीं कर सकते। रमन एक्टिव वाले करेंगे, रमन इनएक्टिव वाले नहीं करेंगे। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा वाइब्रेशन, देखो टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन वगैरह तो हमको पता चल गया with the help of degree of freedom. Degree of freedom की हेल्प से आप ये चीज कैलकुलेट कर सकते हैं कि किसी भी गिवन मॉलिक्यूल में टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन कितने हैं, ओके। तो दोनों में आपको वाइब्रेशन ही तो निकालना है, आईआर के केस में भी आप वाइब्रेशन निकालेंगे, रमन के केस में भी आप वाइब्रेशन निकालेंगे, ओके। बट उन टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन में से कौन सा वाइब्रेशन आपका रमन एक्टिव है, कौन सा रमन इनएक्टिव है, तो ये पता कैसे चलेगा? इसको ही पता करने के लिए आप यूज करते हैं सिलेक्शन रूल। तो सिलेक्शन रूल का काम यही है कि अभी तक आपने जितनी चीजें सीखी कि टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन को कैसे कैलकुलेट किया जाए, बाकी चीजें जितना भी आपका इंट्रो वाला पोर्शन था आपने वो सारी चीजें सीख ली, ओके। अब आपको पता भी चल गया कि कोई गिवन मॉलिक्यूल है उसके लिए आपके पास टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन इतने हैं, बट ये चीज भी पक्का है कि अगर आपके पास वाइब्रेशन है तो मे बी वो वाइब्रेशन एक्टिव हो, मे बी वो वाइब्रेशन इनएक्टिव हो, ओके। तो अगर वाइब्रेशन एक्टिव है देन आप ओके कि आप उसका स्पेक्ट्रा ड्रॉ कर सकते हैं, अगर इनएक्टिव है तो वो आपके लिए कोई भी यूजफुल नहीं है, उसके लिए आप पीक नहीं दिखा पाएँगे, वो स्ट्रॉन्ग पीक आपको नहीं देगा ओके तो ये प्रिडिक्ट कैसे करेंगे कि कौन सा वाइब्रेशन आपका एक्टिव है, कौन सा इनएक्टिव है, इसी के लिए हम लोग सिलेक्शन रूल का यूज़ करते हैं और सारे स्पेक्ट्रोस्कोपी के अपने अपने सिलेक्शन रूल होते हैं ओके तो देखो, अब मैं आपको क्या बताती हूँ, अब मैं आपको पूरा थ्योरी के फॉर्म में समझाते हुए चलती हूँ देन लास्ट में आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें और एग्ज़ाम्पल के हेल्प से आपको चीज़ों को सिंपल बनाऊँगी ओके तो देखो रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी का सिलेक्शन रूल पूछा जाएगा देन आप रफली मतलब सिंपली ऐसे बोल लीजिएगा। ये बोल रहा है रफली speaking the primary selection rule for a Raman transition अगर आप किसी रमन ट्रांजिशन के लिए प्राइमरी सिलेक्शन रूल को देखना चाहेंगे, रमन ट्रांजिशन समझ में आता है ना? ट्रांजिशन क्या होता है? आपको पता है आपके पास एनर्जी लेवल्स होते हैं ओके और ये एनर्जी लेवल को आप रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी और आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के टर्म में क्या बोलते हैं? वाइब्रेशनल लेवल ओके तो आपको पता है इनिशियली आपका मॉलिक्यूल ये लेवल पे होता है जो कि आपकी ग्राउंड स्टेट है। इन्हें आप नाम देंगे तो क्या बोलेंगे? N zero N one N two N three N four okay तो आपका मॉलिक्यूल इनिशियली क्या होता है? इस लेवल पे होता है एन ज़ीरो लेवल पे, यानी कि ग्राउंड स्टेट पे, जिसकी एनर्जी सबसे कम होती है। इसकी एनर्जी आपकी मिनिमम होती है ओके आप जितना ज़्यादा ऊपर को जाएँगे, जितनी ज़्यादा आपकी एनर्जी लेवल बढ़ेगी, उतनी ही आपकी एनर्जी भी बड़ी होगी, यानी कि इसकी एनर्जी आपकी मैक्सिमम होगी इस केस में ओके अब देखो क्या होगा इनिशियली जो आपका मॉलिक्यूल यहाँ ग्राउंड स्टेट में है लोअर एनर्जी लेवल में है तो आपको क्या होगा, जैसे रमन की बात करें तो आप बाहर से क्या देंगे माइक्रो सॉरी मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन देंगे मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन या फिर लेजर बीम तो जैसे आपके मॉलिक्यूल को बाहर से एनर्जी मिलेगी तो ऑब्वियस सी बात है मॉलिक्यूल की एनर्जी बढ़ जाएगी। अगर मॉलिक्यूल की एनर्जी बढ़ जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है अब ये छोटे एनर्जी लेवल पे, कम एनर्जी लेवल पे तो रहना पसंद नहीं करेगा। ये क्या करेगा, शिफ्ट हो जाएगा एक लेवल से दूसरे लेवल पे। यहाँ जो शिफ्टिंग होती है इसी को बोला जाता है ट्रांजिशन। अभी आप रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के केस में देख रहे हैं तो आप इसे बोलेंगे रमन ट्रांजिशन, ओके। तो रमन ट्रांजिशन के लिए या फिर आप बोलेंगे रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए अगर आपको प्राइमरी सबसे बेसिक सिलेक्शन रूल देखना चाहते हैं तो आपको क्या मिलेगा, is that the molecular molecule polarizability must be change during the molecular vibration and rotation. ये बोल रहा है कि अगर जब आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा है, आपको कैसे पता चलेगा कि आपका वाइब्रेटिंग मॉलिक्यूल एक्टिव है या फिर इनएक्टिव है, यानी कि रमन एक्टिव है या फिर इनएक्टिव है, कैसे पता चलेगा? आप देखो आपका जो मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा है, वाइब्रेशन के समय अगर मॉलिक्यूल की पोलराइजेबिलिटी चेंज हो रही है, इट मींस आपका मॉलिक्यूल का जो वाइब्रेशन है वो आपका एक्टिव वाइब्रेशन है, अदरवाइज़ वो हो जाएगा इनएक्टिव वाइब्रेशन। यही चीज तो आप आईआर के केस पर पढ़ते थे। आईआर किसकी बात करता था? आईआर पोलराइजेबिलिटी के बदले किस की बात करता था? डाइपोल मोमेंट, जिसे हम न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। पोलराइजेबिलिटी को आप अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। तो मॉलिक्यूल, ये देखो पोलराइजेबिलिटी का ये कॉन्सेप्ट आपने क्लासिकल थ्योरी में भी पढ़ा था, classical theory for Raman spectroscopy, वही चीज है। आपका आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी ये बोलता है कि अगर आपका कोई भी मॉलिक्यूल वाइब्रेट करता है, अगर वाइब्रेशन के समय उस मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट चेंज हुआ तो उस केस में ही आपके मॉलिक्यूल के वाइब्रेशन को एक्टिव कंसीडर किया जाएगा, अदरवाइज वो इनएक्टिव हो जाएगा। सेम चीज रमन की है। रमन ये बोलता है कि अगर आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा है, वाइब्रेशन के समय अगर आपके मॉलिक्यूल में पोलराइजेबिलिटी चेंज हुआ तो उस केस में आप बोल सकते हैं कि आपका वाइब्रेशन एक्टिव है, अदरवाइज आपका वाइब्रेशन क्या हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। कितना इजी टॉपिक है, इतनी चीज क्लियर है।
अब देखो पोलराइजेबिलिटी आप समझ सकते हैं, पोलराइजेबिलिटी मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, वैसे मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स पर भी समझाया हुआ है। आप देखो ना पोलराइजेबिलिटी मतलब क्या होता है, देखिए आपका जो मॉलिक्यूल होता है, सपोज मैं आपका बोलूं ए बी मॉलिक्यूल, ओके, ये आपका ए बी मॉलिक्यूल मैंने बोला ये नॉन पोलर है। नॉन पोलर मतलब, नॉन पोलर मतलब जिसके पास पोल्स नहीं हो। पोल्स मतलब क्या, आप फिजिक्स में भी पढ़ते हैं, दो टाइप के पोल होते हैं, एक पॉजिटिव पोल एक नेगेटिव पोल। अगर आप देखो इन दोनों एटम्स के ऊपर मैंने कोई चार्ज नहीं लगाया, इट मीन्स ये एक टाइप के नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, ओके। लेकिन अगर इस मॉलिक्यूल के ऊपर मैं रेडिएशन दे दूं, कौन सी रेडिएशन दे दूं, ऑब्वियसली बात है Raman Spectroscopy की बात कर रहे हैं तो हम लोग मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन इस पर पास कराएँगे, ओके। तो होता क्या है ना, जैसे आप इस मॉलिक्यूल के ऊपर मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन पास कराते हैं, इसे बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस मिलती है। अब आप बोलेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से आ गया, देखो मोनोक्रोमेटिक लाइट जो होती है ना, इसके पास दोनों कंपोनेंट होता है, magnetic component as well as electric component, okay. तो हम लोग क्या है, इलेक्ट्रिक कंपोनेंट की अगर हम बात करें तो आप देखो जैसे आप मॉलिक्यूल के ऊपर देखो इनिशियली रेडिएशन नहीं थी तो मॉलिक्यूल भी आपका नॉन पोलर था, लेकिन जैसे आपने रेडिएशन डाली तो ऑब्वियस सी बात है मोनोक्रोमेटिक लाइट के पास आपकी इलेक्ट्रिक कंपोनेंट है तो बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस भी मिलेगी। तो मॉलिक्यूल को जैसे ही आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस मिलती है तो आपका मॉलिक्यूल क्या बन जाता है, पोलर। कैसे बन जाता है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ देखिए आपका ये मॉलिक्यूल है, सपोज ये मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ, देखो ए बी आपका मॉलिक्यूल है। अब बताइए ए बी में जो यहाँ पर बॉन्ड है वो कौन सा बॉन्ड होगा, ऑब्वियस सी बात है कोवेलेंट बॉन्ड, क्योंकि एटम ये वाला जो ए मॉलिक्यूल है, ए एटम है, इसके पास भी अपना इलेक्ट्रॉन होगा, बी एटम के पास भी अपना इलेक्ट्रॉन होगा। इन दोनों एटम्स ने अपनी शेयरिंग की, देखो यहाँ पर ए ने अप, ए समझ में आ रहा है ना, यहाँ पर इन दोनों ने क्या है अपने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की, तभी तो इन दोनों के बीच में बॉन्ड बना। तो अगर आप इन दोनों के बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करना चाहेंगे तो इलेक्ट्रॉन की पोजीशन कहाँ होगी, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन होगी यहाँ पे, तभी ये दोनों इलेक्ट्रॉन ए के पास भी है, तभी ये दोनों इलेक्ट्रॉन बी के पास भी है। इनकी बॉन्डिंग की वजह से, इनकी ओवरलैपिंग की वजह से इनके बीच में ए और बी के बीच में एक कोवेलेंट बॉन्ड बना। इतनी चीज क्लियर है। अब देखो इनिशियली तो आपका मॉलिक्यूल कुछ ऐसा था, ओके, लेकिन जैसे ही बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आया तो इन दोनों एटम्स के ऊपर पोल्स आने लगे। पोल्स मतलब किसी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, किसी के ऊपर नेगेटिव चार्ज। कैसे, देखिए अगर आपने बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड की भी तो एक डायरेक्शन होती है, कहीं से इलेक्ट्रिक फील्ड कहीं को जाएगा तो एक साइड पॉजिटिव पोल बनेगा, एक साइड नेगेटिव पोल बनेगा, ओके। तो सपोज मैं बोलूं कि सपोज एक पॉजिटिव पोल है और ये एक नेगेटिव पोल है, ओके। तो देखो बाहर से अगर पोल्स बनेगा तो इनके ऊपर भी तो पोल्स बन जाएँगे। कैसे, आपको मैं बताती हूँ। देखिए मैंने क्या बोला, इनिशियली आपके इलेक्ट्रॉन्स इस पोजीशन में प्रेजेंट थे, ओके। अब क्या होगा आप बताइए, इलेक्ट्रॉन को अगर बाहर से क्या है, बाहर से कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं मिल रहा था, देन वो बेचारे बीच में फिट फिट बैठे थे, उनको कोई भी इशू नहीं था, ओके।
लेकिन देखो अगर आपकी इलेक्ट्रॉन को बाहर से पॉजिटिव फील्ड मिल रहा है तो ये इलेक्ट्रॉन किसकी ओर अट्रैक्ट होंगे, ऑब्वियस सी बात है पॉजिटिव चार्ज की ओर। तो क्या होगा, देखो आपके जो इलेक्ट्रॉन है ये कभी बॉन्ड से बाहर नहीं जाते, ये बॉन्ड में ही खिसकते रहते हैं, कभी ए के पास कभी बी के पास। अगर बाहर से कोई चार्ज नहीं है देन ये सेंटर पे प्रेजेंट है कि हम इक्वली ए के भी हैं इक्वली बी के भी हैं, क्योंकि दोनों ने शेयरिंग की है, ओके। लेकिन बाहर से जैसे आपने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया, ये दोनों इलेक्ट्रॉन किसकी ओर शिफ्ट हो गए, पॉजिटिव चार्ज की ओर। अब ऐसा तो नहीं है ना कि ये उड़ के यहाँ चले जाएंगे, उड़ेंगे नहीं, ये क्या करेंगे, बस एक ही ओर शिफ्ट होने लगेंगे। ये दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ को चले जाएंगे, एक ही और शिफ्ट हो जाएंगे, ए के क्लोज आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि ए के पीछे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव चार्ज को देख के इनको लालच आएगा, ये ए की ओर शिफ्ट हो जाएंगे, ओके। अब देखो इनके ऊपर पोल्स बन जाएंगे, कैसे पोल्स बनेंगे अब आप बताइए कि ए के पास देखो, ए के पास इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन ज्यादा हो गया। देखो दोनों इलेक्ट्रॉन अभी भी ए और बी के बीच में प्रेजेंट है, दोनों ने अभी भी बॉन्ड बनाया है बिटवीन ए एंड बी, लेकिन क्या है, ए को क्या फील हो रहा है कि दोनों इलेक्ट्रॉन उसके क्लोज आ गए, जिसकी वजह से ए को थोड़ा नेगेटिविटी ज्यादा लग रही है, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन किसके क्लोज है, ए के क्लोज है। तो आप ए के ऊपर कौन सा चार्ज लगा सकते हैं, पार्शियल पॉजिटिव। हम पार्शियल लगाएंगे, कभी भी आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि इसके ऊपर पॉजिटिव लगा दिया इसके ऊपर नेगेटिव, ऐसा नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि अभी भी दोनों इलेक्ट्रॉन इन दोनों के बीच में है। अगर आप टोटली इलेक्ट्रॉन को किसी एक पर्टिकुलर एटम को देते तब आप पूरा पूरा चार्ज लगाते। अभी जस्ट ये ए इलेक्ट्रॉन ए एटम जो है वो फील कर रहा है कि उसके पास, सॉरी सॉरी यहाँ पॉजिटिव नहीं, यहाँ तो नेगेटिव आएगा ना। तो देखो ये जो ए एटम है इसे जस्ट फील हो रहा है कि इसके पास एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन के होने की वजह से क्या है, इसको नेगेटिविटी का फील हो रहा है। तो ए के ऊपर हमने पार्शियल नेगेटिव लगाया, बॉन्ड अभी भी प्रेजेंट है, और बी को लग रहा है कि उसका इलेक्ट्रॉन उससे दूर जा रहा है, इसकी वजह से क्या होगा, बी के ऊपर पार्शियल नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज आ गया, क्योंकि इसके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी, ओके। अब देखो हमने क्या किया, जैसे मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन डाली, यहाँ पर मॉलिक्यूल में क्या बन गया, पोल। तो यही तो होता है पोलराइजेशन, पोल्स का जनरेशन होगा, ओके। लेकिन अगर आप इस मॉलिक्यूल में वाइब्रेशन कराएंगे, वाइब्रेशन अलग-अलग टाइप का होता है, जैसे आपने बेंडिंग वाइब्रेशन, स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन कराई, तो अगर इस मॉलिक्यूल को वाइब्रेशन के टाइम पर इसके पोल्स में कोई भी चेंज आया, पोल्स पोलरिटी क्या है, बढ़ी या फिर घटी, अगर कोई भी चेंज आया उस केस में आप बोलेंगे कि आपका वाइब्रेशन क्या है, एक्टिव है, अदरवाइज इनएक्टिव है। मैं आपको और एग्जांपल से समझाऊंगी, अभी जिस इतना समझो, ओके। तो पोलराइजेबिलिटी का कॉन्सेप्ट समझे, तो पोलराइजेबिलिटी यहाँ पर को मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, आपकी रिवीजन पर्पस में ये हेल्प करेगी। तो आप पहली डेफिनेशन छोड़िए, सेकंड आपको ज्यादा इजी लगेगी। ये बोल रहा है the polarizability of a molecule tell us about how hard and how easy it is for the electric field to change, change or distort the electron cloud in an atom or a molecule. जो मैंने आपको बोला वही तो बोल रहा है, और ये बोल रहा है an atom in which electron cloud is further, uh, further away from the nucleus and then having a large polarity and then at, uh, and then an atom where the electron cloud is close to a nucleus. ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें न्यूक्लियस से आपका इलेक्ट्रॉन ज्यादा दूर है उस केस में पोलराइजेबिलिटी ज्यादा होगी, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज में जितना ज्यादा डिफरेंस होगा उतनी ज्यादा पोलराइजेबिलिटी, जितना वो एक दूसरे के क्लोज उतनी कम पोलराइजेबिलिटी। इसको माइंड में रखना इस पॉइंट को, बाकी की चीजें मैं आपको क्लियर कराती हूँ, अभी जैसे आप इतना सुनिए, ओके। अब देखो ना एक और चीज आप समझ लीजिए, देन मैं आपको ये एग्जाम्पल के फॉर्म में एक्सप्लेन कराऊंगी, अभी जैसे इतना सुनो।
अब देखो ना पोलराइजेबिलिटी भी आपकी दो टाइप की होती है, एक होता है एनिसोट्रोपिक पोलराइजेबिलिटी, एक होती है आपकी आइसोटोपिक पोलराइजेबिलिटी। ओके, अब एनिसोट्रोपिक और आइसोटोपिक क्या होती है, तो देखिए एनिसोट्रोपिक पोलराइजेबिलिटी आप तब बोलते हैं जब आपकी पोलराइजेबिलिटी जनरेट तो होगी, पोलर बनना आपने देखा पोलराइजेबिलिटी जनरेट तो हुई, बट कब होती है, जब आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट या फिर रोटेट करता है, तो उस केस में जो पोलराइजेबिलिटी होती है उसे टर्म दिया जाता है एनिसोट्रोपिक पोलराइजेबिलिटी। ओके, लेकिन अगर आपका मॉलिक्यूल नॉर्मल है, वो वाइब्रेट भी नहीं कर रहा, रोटेट भी नहीं कर रहा, उस केस में आपने बाहर से मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया और उस मैग्नेटिक फील्ड के अप्लाई करने की वजह से आपके मॉलिक्यूल में पोलराइजर, पोलर, पोल्स बने, पोलराइज, पोल, वो पोलराइज्ड हुआ, तो उसी को बोला जाता है आइसोटोपिक पोलराइजेबिलिटी। ओके, अब आप यहाँ देखेंगे, आप बोलेंगे यहाँ भी तो वाइब्रेशन नहीं हो रहा, यहाँ भी वाइब्रेशन होगा, क्यों? क्योंकि आपके मॉलिक्यूल को बाहर से रेडिएशन मिली, मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो जनरेट हुआ, साथ ही साथ आपके मॉलिक्यूल को रेडिएशन मिली तो आपके मॉलिक्यूल भी तो वाइब्रेट होने लगेगा। अब ये मॉलिक्यूल जो ए बी मॉलिक्यूल है ये भी वाइब्रेट होगा, बट कितने टाइप का वाइब्रेशन होगा, क्या कौन कौन सा वाइब्रेशन होगा, वो हम क्या है नीचे एग्जाम्पल की हेल्प से देखेंगे, क्योंकि यहाँ बताऊँगी तो और कंफ्यूज रहेंगे। अभी जस्ट इतना समझो कि आपने रेडिएशन डाली, मॉलिक्यूल तो वाइब्रेट हो रहा है, लेकिन बाहर से इसे इलेक्ट्रिक कंपोनेंट भी मिला, इलेक्ट्रिक कंपोनेंट की वजह से आपके मॉलिक्यूल में पोल्स जनरेट हुए। ओके, अब ये पोल्स को क्या करना है, चेंज भी होना है जब आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट होगा। अगर वाइब्रेशन के समय पोल्स चेंज हो रहे देन आप बोलेंगे कि आपका वाइब्रेशन एक्टिव है, अदरवाइज वो क्या हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। तो ये समझ में आया एनिसोट्रोपिक पोलराइजेबिलिटी और आइसोट्रोपिक। एनिसोट्रोपिक जब आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट करता है उस केस में जो पोलराइजेबिलिटी जनरेट होती है उसे बोलते हैं एनिसोट्रोपिक पोलराइजेबिलिटी। और एनिसोट्रोपिक पोलराइजेबिलिटी की बात हम लोग करते हैं जब हम लोग रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी की बात करते हैं। ओके, और आइसोट्रोपिक क्या होती है, जब आप किसी पर्टिकुलर एटम की बात करते हैं। अब आप बताइए एक एटम जो अकेला एटम है वो कौन सा जो वाइब्रेट करेगा, कौन सा जो रोटेट करेगा। उस केस में बिना रोटेशन और बिना वाइब्रेशन के बाद भी अगर उसको बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड दी जाती है तो अभी भी इसमें क्या होगा, पोलराइजेबिलिटी जनरेट होगी। तो यहाँ पर को जो पोलराइजेबिलिटी जनरेट होती है इसी को बोला जाता है आइसोटोपिक पोलराइजेबिलिटी। इतनी चीज क्लियर है। अब देखो, अब मैं आपको एक एग्जांपल की हेल्प से बताती हूँ, देन मैं ये वाले पॉइंट्स आपको समझाऊँगी। ओके, तो कहाँ पर हम देखें, एक मिनट रुकिएगा, आपको एक एग्जांपल दूं। आप एग्जांपल ले सकते हैं CO2 का। ओके, तो CO2 आपका CO2 एक टाइप का मॉलिक्यूल है। तो हमने चेक करना है कि पहले देखेंगे, हम देखेंगे कि CO2 में कितने टाइप के वाइब्रेशन है, क्योंकि जब हम लोग number of vibration, types of vibration देखेंगे तभी तो हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा वाइब्रेशन एक्टिव है, कौन सा इनएक्टिव है। आप पहले ये देखो कि CO2 मॉलिक्यूल में कितने नंबर के वाइब्रेशन पॉसिबल है। ओके, तो कैसे डिटेक्ट करते हैं, तो मैंने आपको बोला है कि जब आप क्या है डिग्री ऑफ फ्रीडम का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, उसकी हेल्प से डिग्री ऑफ फ्रीडम के कॉन्सेप्ट से आपको पता चलता है कि किसी भी मॉलिक्यूल में टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन कितने और कितने टाइप के हैं। इतनी चीज क्लियर है। तो आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के अगर आपने मेरे लेक्चर्स देखे हैं तो वहाँ मैंने चीजों को सेपरेटली सारी चीजें खोल खोल के बताई भी थी। अभी जस्ट हम लोग डायरेक्टली फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम की हेल्प से अगर आप निकालना चाहें तो degree of freedom for a polyatomic linear molecule के लिए फॉर्मूला होता है थ्री एन माइनस फाइव, और polyatomic molecule but non linear के लिए फॉर्मूला होता है थ्री एन माइनस सिक्स मतलब जैसे आपका CO2 molecule है, ठीक है तो आप देखेंगे CO2 molecule को आप कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? C double bond O double bond O ये क्या है? पॉलीएटमिक तो है, लेकिन क्या है? लीनियर है। तो इस केस में अगर आपको टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन निकालना है तो आप थ्री एन माइनस फाइव का फॉर्मूला यूज़ करेंगे ओके लेकिन अगर मैं वाटर लूँ तो वाटर का फॉर्म वाटर क्या होता है? ऐसा होता है, देखो ये भी आपका पॉलीएटमिक है, पर बेंट है लीनियर नहीं है तो non linear molecule but polyatomic उसके लिए अगर टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन निकालना है तो थ्री एन माइनस सिक्स फॉर्मूले का आप यूज़ करेंगे ओके तो यहाँ पर हमने कौन सा फॉर्मूला लगाना है? थ्री एन माइनस फाइव तो यहाँ पर देखो आपको थ्री तो आपको समझ में आ रहा है एन मतलब क्या होता है? एन रिप्रेजेंट करता है टोटल नंबर ऑफ़ एटम बताइए CO2 में कितने एटम है? ऑब्वियस सी बात है, तीन एटम है। Three into three minus five is equal to जितना भी आएगा उतने नंबर की वाइब्रेशन आपकी पॉसिबल है ओके तो थ्री इंटू थ्री कितना होता है? Nine minus five is equal to four यानी कि CO2 में फोर टाइप के वाइब्रेशन पॉसिबल है ओके बट देखो वाइब्रेशन भी तो आपके अलग अलग टाइप के होते हैं। एक होता है आपका स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन एक होता है आपका बेंडिंग वाइब्रेशन ओके अब हमको कैसे पता चलेगा इन फोर वाइब्रेशन में से स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन कितने बेंडिंग वाइब्रेशन कितने? तो कैसे पता चलेगा? मैं आपको बता चुकी हूँ, आपको स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन निकालना है बेंडिंग खुद ब खुद निकल जाएगा। स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन का फॉर्मूला होता है एन माइनस वन और एन होता है आपका नंबर ऑफ़ एटम तो बताइए नंबर ऑफ़ एटम कितने हैं? Three three minus one is equal to कितना हुआ? टू यानी कि टोटल वाइब्रेशन इज़ फोर जिसमें से स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है दो तो बेंडिंग कितने होंगे? ऑब्वियस सी बात है four minus two is equal to two तो टोटल वाइब्रेशन फोर है, जिसमें से दो आपके स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है, दो आपकी बेंडिंग वाइब्रेशन है। तो आपने CO2 के लिए निकाल दिया कि CO2 molecule में आपको स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन कितने मिलेंगे? दो, और बेंडिंग वाइब्रेशन मिलेंगे दो। अब आपको डिटेक्ट करना है कि इन चार वाइब्रेशन में से कौन से वाइब्रेशन को आप एक्टिव कहेंगे, किसके कॉन्सेप्ट किसके बेसिस पे? रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के सिलेक्शन रूल के बेसिस पे, जो कि पोलराइजेबिलिटी की बात करती है। उसके बाद देखो एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर ही ऐड करा देती हूँ। हम लोग रमन के साथ साथ ना आईआर की भी बात करेंगे। क्यों? क्योंकि देखो ना आपके सिलेबस पे एक सेपरेट एक और टॉपिक दिया हुआ है, आपको मैं नेक्स्ट लेक्चर पे उसको सेपरेटली बात करूँगी, बट यहाँ मैंने चीज़ों को ऐड कर दिया ताकि चीज़ें आपको और ईजी लगे, ठीक है। एक आपको प्रिंसिपल दिया हुआ है जो है आपका म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। ये जो प्रिंसिपल होता है ना बहुत ही बढ़िया है, आपको बहुत हेल्प करता है। किस लिए हेल्प करता है ये ना आपकी आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी का सिलेक्शन रूल और आपके रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के सिलेक्शन रूल को कोरिलेट कर देता है। मतलब ये देखो, ये बोलता है ना म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल आपको क्या बोलता है, ये बोलता है कि अगर आपको कोई, क्योंकि देखो दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी मॉलिक्यूल के वाइब्रेशन रोटेशन की बात कर रहा है, दोनों स्पेक्ट्रोस्कोपी में आप क्या करते हैं मॉलिक्यूल के टोटल नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन को निकालते हैं, बट वाइब्रेशन कौन सा एक्टिव है इनएक्टिव है ये चेक करने का दोनों का अलग अलग फंडा। आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के केस में आप डायपोल मोमेंट देखते हैं, लेकिन रमन के केस में आप पोलराइजेबिलिटी देखते हैं, ओके। लेकिन म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल आपको एक हिंट देता है, ये बोलता है कि अगर आपका जो मॉलिक्यूल है, जो आप गिवन मॉलिक्यूल जो आप ले रहे हैं, अगर उस मॉलिक्यूल में सेंटर ऑफ़ सिमेट्री प्रेजेंट है, सेंटर ऑफ़ सिमेट्री आपको पता है ना, सेंटर ऑफ़ सिमेट्री ये बोलती है, सपोज़ मैं आपको बोलूं ए एक्स टू टाइप का एक मॉलिक्यूल है, ओके, ए एक्स टू को मैं रिप्रेजेंट करूँगी तो क्या बनेगा ए एक्स टू, ओके। तो सेंटर ऑफ़ सिमेट्री ये बोलती है कि अगर आप किसी भी मॉलिक्यूल के सेंटर पे हैं और सेंटर से आगे जा रहे हैं और सेंटर से पीछे जा रहे हैं, तो आगे पीछे जाने पे या फिर ऊपर नीचे जाने पे, लेफ्ट राइट जाने पे, कहीं भी जाने में आपको सेम टाइप के मॉलिक्यूल, मतलब ऐसा नहीं कि लेफ्ट और आगे चले गए, ऐसा नहीं, जो पेयर है आगे पीछे ऊपर नीचे, आपको क्या है सेम टाइप के मॉलिक्यूल। देखो आप आगे गए तो आपको एक्स मिला, पीछे गए तो आपको अगेन एक्स मिला। इट मीन्स इस मॉलिक्यूल में क्या है सेंटर ऑफ सिमेट्री, जिसे आप आई से रिप्रेजेंट करते हैं, वो प्रेजेंट है। ओके, लेकिन अगर मैं यहाँ पर कोई इसे वाई कर देती तो क्या होता है, ए के आगे क्या है वाई, पीछे है एक्स, इट मीन्स यहाँ पर कोई सेंटर ऑफ सिमेट्री एब्सेंट है। ओके, तो म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये बोलता है कि अगर आप कोई ऐसा मॉलिक्यूल ले रहे हैं जिसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है, उस केस में अगर वो मॉलिक्यूल को का वाइब्रेशन आप चेक कर रहे हैं, सपोज आप में क्या है इसका आपका कोई जैसे CO2 है, CO2 की रिस्पेक्ट में आपको आगे बताऊंगी। ओके, तो जैसे CO2 है, देखो CO2 भी तो एक सेंटर ऑफ सिमेट्री वाला कंपाउंड है, क्योंकि कार्बन से आगे जाओगे ऑक्सीजन मिलेगा, कार्बन से पीछे जाएंगे भी ऑक्सीजन मिलेगा, यानी कि यहाँ पर सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। और आपने देखा यहाँ पर कुछ चार वाइब्रेशन होते हैं। ओके, अगर मैं बोलूं इस CO2, मैं नहीं, म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये बोलता है कि अगर ये चार वाइब्रेशन में से पहला वाइब्रेशन अगर आईआर के केस में एक्टिव है ना, तो ये वाइब्रेशन आपका रमन के केस में डायरेक्टली इनएक्टिव बन जाएगा, तो आपको देखने की भी जरूरत नहीं है। अगर आपका मॉलिक्यूल सेंटर ऑफ सिमेट्री है और आपको पता है उस मॉलिक्यूल का पहला जो वाइब्रेशन है, मतलब कोई भी वाइब्रेशन आप देख सकते हैं, चाहे स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन चाहे बेंडिंग वाइब्रेशन हो, वो अगर आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के केस में एक्टिव है तो वो डेफिनेटली रमन के केस में क्या हो जाता है, इनएक्टिव। ये दोनों एक दूसरे का उल्टा चलती है। अगर आईआर ने जिसको एक्टिव बोल दिया, रमन उसको डेफिनेटली इनएक्टिव बोलेगा। आईआर जिसको इनएक्टिव बोलते हैं, रमन उसे डेफिनेटली एक्टिव बोलेगा। ये किसने बोला था, म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ने। तो इसकी वजह से क्या होता है, हमें डिटेक्ट करना बहुत इजी हो जाता है, बट कौन से मॉलिक्यूल के लिए, जिसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। Okay, otherwise mutual exclusion principle और सारे पॉइंट्स भी बताता है, वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर पे देखेंगे। एक जो इन दोनों को कोरिलेट करने वाला पॉइंट है वो मैंने आपको यहाँ बता दिया कि अगर आपके मॉलिक्यूल में सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है और वो मॉलिक्यूल में क्या होगा, अगर वो आईआर के लिए एक्टिव है तो वो रमन के लिए इनएक्टिव में शिफ्ट हो जाता है। ओके, तो कैसे है, हम CO2 का एग्जांपल ले रहे हैं, CO2 में सेंटर ऑफ सिमेट्री भी है तो हम इसे देख लेते हैं। ठीक है, तो देखो मैं आपको यहाँ पर खुद से बना के दिखाती हूँ आपकी कि, अ, CO2 में आपने देखा चार वाइब्रेशन है, दो आपकी स्ट्रेचिंग, दो आपकी बेंडिंग, इसे आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो देखो स्ट्रेचिंग आपकी दो टाइप की होती है, असिमेट्रिक, सिमेट्रिक। ओके, और आपको पता है स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन क्या होता है, जो बॉन्ड लेंथ के अलोंग चेंज हो। बेंडिंग वाइब्रेशन क्या होता है, जो बॉन्ड एंगल के अलोंग। ओके, तो देखो मैं आपको CO2 का रिप्रेजेंट करती हूँ। पहली स्ट्रेचिंग यहाँ दिखाते हैं, C double bond O double bond O. Okay, अब देखो ये स्ट्रेचिंग मैं आपको, ये आपकी स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है। ओके, स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन मैं भी कौन सी दिखा रही हूँ, सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग, यानी कि अगर इस सीओ बॉन्ड को आप बाहर को स्ट्रेच कर रहे हैं तो इस सीओ बॉन्ड को भी आपने बाहर को ही स्ट्रेच करना होगा। और अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं तो ये है आपका C double bond O double bond O. अगर मैंने इस सीओ मॉलिक्यूल को क्या है अंदर की ओर स्ट्रेच किया, देखो मैं इसे दोबारा एक बार इरेज करके दिखाती हूँ अच्छे से, एक मिनट रुकिएगा। देखो आपका क्या है C double bond O double bond O, okay. इसमें क्या है, सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन क्या बोलता है कि आपने इसे स्ट्रेच करना है बॉन्ड लेंथ के अलोंग, बट पहला वाइब्रेशन स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन भी कौन सा, सिमेट्रिकल, यानी कि स्ट्रेचिंग तो करेंगे बट सिमेट्रिकली करेंगे। मतलब देखो पहले केस में मैंने क्या किया, ये बनाया, यानी कि मैंने क्या किया, इन दोनों बॉन्ड को बाहर की ओर स्ट्रेच किया, ओके। और ऐसा भी कर सकती हूँ कि मैंने इन दोनों बॉन्ड को क्या किया, अंदर की ओर स्ट्रेच किया। ये देखिए पहले ऐसा था, दोनों को बाहर की ओर स्ट्रेच किया, दोनों को खींच दिया कान पकड़ के तो ये लंबे हो गए, दोनों को दबा दिया तो ये दोनों छोटे हो गए। यानी कि ये भी क्या है, एक टाइप का वाइब्रेशन है। कौन सा वाइब्रेशन है, स्ट्रेचिंग है, क्योंकि स्ट्रेच कर रहे हैं, बट कौन सा स्ट्रेचिंग है, सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग, क्योंकि सिमेट्रिकली स्ट्रेचिंग हुई है, ओके। अगर मैं इस केस में पूछूं कि चलो आप देखो आईआर आपको देखना सिंपल है, क्योंकि आईआर में जैसा आप डाइपोल मोमेंट देख रहे हैं, ठीक है, पोलराइजेबिलिटी वगैरह नहीं देख रहे, तो पहले आप आईआर के रिस्पेक्ट पर बताइए कि ये जो वाइब्रेशन है कौन सा, सिमेट्रिकली स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन, ये वाइब्रेशन आपका एक्टिव है या फिर इनएक्टिव है आईआर के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी बोलते हैं वाइब्रेशन के समय आपका डाइपोल मोमेंट चेंज होना चाहिए। अब आप देखिए यहाँ पर को क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पर होगा नेगेटिव, यहाँ पर होगा नेगेटिव, ओके। आपने इसको स्ट्रेच किया तो आपका मॉलिक्यूल ऐसे स्ट्रेच हुआ, यानी कि इसका डाइपोल मोमेंट कुछ ऐसा होगा, इसका डाइपोल मोमेंट कुछ ऐसा, इसकी भी वैल्यू और इसकी भी वैल्यू एकदम एग्जैक्ट इक्वल होगी। क्यों? क्योंकि सिमेट्रिकली स्ट्रेचिंग हुई, जितना इसकी उतनी ही इसकी, यहाँ भी जितना इसकी वैल्यू उतनी इसकी वैल्यू, तो ऑब्वियस सी बात है ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे और डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जो आपकी न्यू होती है वो जीरो के इक्वल हो जाएगी। मतलब आपका डाइपोल मोमेंट में कोई भी चेंज नहीं आया, चेंज आया होता तो जीरो की जीरो के इक्वल वो नहीं आता। डाइपोल मोमेंट में स्ट्रेचिंग करने की वजह से कोई भी चेंज नहीं आया तो डाइपोल मोमेंट जीरो के इक्वल हो गया। अगर आप कोई भी चेंज नहीं बोलना चाहते तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी ये बोलती है कि वो वाइब्रेशन आपका एक्टिव होगा जिसके लिए डाइपोल मोमेंट की कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। आप देखिए यहाँ पर कोई डाइपोल मोमेंट तो जीरो हो जा रहा है क्योंकि इसका डाइपोल मोमेंट इसका डाइपोल मोमेंट इक्वल है, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो ये क्या हो गया आपका आईआर इनएक्टिव। मैं आप ऐसे लिख देती हूँ, ये वाइब्रेशन आपका क्या हो जाएगा आईआर इनएक्टिव, ओके। अब बताइए म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ने क्या बोला, अगर आपका मॉलिक्यूल सेंटर ऑफ सिमेट्रिक है, अगर वो आईआर के रिस्पेक्ट में इनएक्टिव वाइब्रेशन दे रहा है तो ये वाइब्रेशन रमन के केस में क्या माना जाएगा, एक्टिव। कैसे माना जाएगा इसको भी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए रमन इसके स्पेक्ट्रोस्कोपी पोलराइजेबिलिटी की बात करता है। आप देखिए यहाँ पर इसके कोई पोल्स है, ये नेगेटिव नेगेटिव, ये इसके पॉजिटिव, ओके। तो देखो जैसे आपने स्ट्रेचिंग की तो यहाँ पर को क्या हुआ, इसकी पोलराइजेबिलिटी बढ़ गई ना। मैंने आपको वो पॉइंट, वो लाइन याद करने को बोला कि जब पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज में सेपरेशन ज्यादा होता है तो पोलराइजेबिलिटी बढ़ जाती है, अगर सेपरेशन कम होता है तो पोलराइजेबिलिटी घट जाती है। तो आप देखिए इनिशियली ऐसा था, अब यहाँ पर आपने स्ट्रेचिंग कराई तो पोलराइजेबिलिटी बढ़ गई ना, खुद ब खुद देखो बॉन्ड लेंथ आपकी बढ़ गई, तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ, नेगेटिव चार्ज यहाँ, तो बॉन्ड यहाँ से लेंथ यहाँ पर को बढ़ा ना, इनके बीच में डिस्टेंस बढ़ा, यानी कि पोलराइजेबिलिटी पहले बढ़ी फिर घटी, फिर अगेन बढ़ेगी फिर घटेगी, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन लगातार होते रहेगा, मॉलिक्यूल वाइब्रेट करते रहेगा, तो बढ़ेगी घटेगी बढ़ेगी घटेगी बढ़ेगी घटेगी, तो यहाँ पर पोलराइजेबिलिटी चेंज हुई, ऑब्वियस सी बात है, तो ये रमन एक्टिव बन गई, सिंपल सी बात है। ये चीज तो म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ने बोला था, इतनी चीज क्लियर आई। अब हम दूसरा देते हैं, दूसरा भी आपका क्या है, आपका स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है, बट इस दूसरा स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन कैसा होगा, असिमेट्रिक, मतलब सी डबल बॉन्ड ओ, इसको मैंने अंदर की ओर स्ट्रेच किया, दूसरे डबल बॉन्ड ओ को मैंने बाहर की ओर स्ट्रेच किया, यानी कि एक की बॉन्ड लेंथ बढ़ाई, एक की बॉन्ड लेंथ घटाई। ऐसे ही मैं ऐसे भी कर सकती हूँ कि ये वाली बॉन्ड लेंथ मैंने घटा दी, ये वाली बॉन्ड लेंथ मैंने बढ़ा दी, यानी कि इसको मैंने नीचे की ओर किया, अंदर की ओर किया, इसे मैंने बाहर की ओर किया। अब आप बताइए यहाँ पर आईआर के रिस्पेक्ट में देखेंगे तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है इसका जो डायपोल मोमेंट होगा वो इसके डायपोल मोमेंट के इक्वल नहीं होगा, यानी कि यहाँ भी सेम चीज है, तो डायपोल मोमेंट जो आपका न्यू है वो जीरो के इक्वल नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ ना कुछ वैल्यू आपको मिलेगी, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं करे, तो डायपोल मोमेंट आपका जीरो के इक्वल नहीं है, तो ये वाली जो स्ट्रेचिंग है ये आपकी आईआर एक्टिव होगी। समझ में आई इतनी चीज? अगर ये आईआर एक्टिव है तो आपको जो आ, रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी वो बोलेगी कि ये वाली स्ट्रेचिंग आपकी क्या होगी, रमन इनएक्टिव क्यों होगी। अब इसका रीजन भी आप देख लीजिए। देखो अगर आप यहाँ पर को क्या है पोलराइजेबिलिटी देखेंगे तो ये आपका पॉजिटिव है, ये आपका नेगेटिव, ये है आपका नेगेटिव, ओके। तो देखो पहले ये ऐसे स्ट्रेच हुआ था, ऐसी स्ट्रेचिंग हुई, अगेन ये ऐसी होगी, तो देखो ये दोनों स्ट्रेचिंग एक दूसरे को इक्वल ही तो है। देखो यहाँ भी नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव। अब आप देखो ये पहले पॉजिटिव नेगेटिव है, ये भी पॉजिटिव नेगेटिव इक्वल हो गया, ये दोनों इक्वल। अब आपका जो मॉलिक्यूल है वो जो क्या बोलेगा ना कि ये वाला ऑक्सीजन अलग है, ये वाला ऑक्सीजन अलग है, उसके लिए तो सारे ऑक्सीजन बराबर, तो ये दोनों इमेज आपको इक्वल लग रही है, तो आपका पहले मॉलिक्यूल ऐसा है, फिर ऐसा हो जा रहा है, फिर ऐसा है तो ऐसा हो जाए। तो देखो दोनों की पोलराइज, देखो ना समझ में आ रहा ना, सपोज इस पोलराइजेबिलिटी को मैं टू बोल दूं, ओके, इसको एक नंबर दे दिया टू, इसको बोल दिया वन, तो देखो अगर ये वाइब्रेशन हुआ, वाइब्रेशन के बाद अगेन यहाँ पर वन मिलेगा, यहाँ पर क्या मिलेगा टू, फिर इसमें अगेन स्ट्रेचिंग हुई तो again two one two one, तो one two one two one two दोनों में तो मिल रहा है, इसका मतलब पोलराइजेबिलिटी में कोई भी चेंज नहीं हुआ, तो ये क्या हो जाएगा रमन इनएक्टिव। इतनी चीज क्लियर है। सिमिलरली दो और बच गए, दो वाइब्रेशन और बन गए, दोनों अब कौन से बचे, बेंडिंग, ठीक है। तो बेंडिंग वाइब्रेशन क्या होता है, बॉन्ड लेंथ के अलोंग होता है। तो देखिए बेंडिंग को मैं कैसे दिखाती हूँ, C double bond O double bond O, okay. तो पहले केस में जो बॉन्डिंग हो रही है वो कैसी हो रही है, ये जो मॉलिक्यूल है, ये जो ऑक्सीजन है वो नीचे की ओर आ रहा है, ये जो कार्बन है ये ऊपर की ओर जा रहा है, ये ऑक्सीजन नीचे की ओर जा रहा है, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर को क्या हो रहा है, इस मॉलिक्यूल में क्या होगा, आपको इसका भी एक डाइपोल मोमेंट मिलेगा, इसका भी एक डाइपोल मोमेंट मिलेगा, इसका भी एक डाइपोल मोमेंट, क्योंकि यहाँ भी तो क्या हो रहा है बेंडिंग हो रही है ना बट इन अ प्लेन हो रही है, ठीक है, एक ही प्लेन के अंदर हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, आपको कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट की वैल्यू मिलेगा, क्योंकि ये भी एक डायपोल मोमेंट बनाएगा, ये भी एक डायपोल, ये भी एक डायपोल, ओके। तो यहाँ पर को भी क्या होगा, इस केस में आपको डायपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं मिलेगी, यानी कि यहाँ भी डायपोल मोमेंट में कुछ ना कुछ चेंज होगा। इट मीन्स ये भी आपका आईआर एक्टिव होगा। तो आप देख सकते हैं अगर कोई भी चीज आईआर एक्टिव है तो वो क्या बन जाती है, रमन इनएक्टिव। किसके केस में, अगर आपका मॉलिक्यूल में सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है तो। इतनी चीज क्लियर है। सिमिलरली इसका दूसरा भाई हम कैसे दिखाएंगे, क्योंकि दो टाइप की बेंडिंग वाइब्रेशन है, एक हमने इन अ प्लेन दिखाई, दूसरा हम लोग आउट ऑफ प्लेन दिखाएंगे, ठीक है। आउट ऑफ प्लेन क्या होगा, ये ऊपर की ओर आएगी, समझ में आ रहा है, ये ऊपर की ओर जाएगी, समझ में आ रहा है, ऊपर की ओर, जैसे स्क्रीन से बाहर की ओर, ओके। तो क्या होगा यहाँ पर को भी क्या होगा, इस केस में भी अगर आप डायपोल मोमेंट देखेंगे तो आपको ये चेंज होता हुआ दिखेगा, dipole moment is not equal to zero, इसलिए आपका जो ये वाइब्रेशन होगा ये भी आपका एक्टिव वाइब्रेशन होगा। लेकिन आपका जो ये, ये वाला वाइब्रेशन है, अगर आप आईआर के केस में देखेंगे तो आपको ये एक्टिव मिलेगा, पर रमन के केस में ये इनएक्टिव हो जाएगा। ये किसने बोला था, ये बोला था, एक छोटी सी ट्रिक है जो कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल आपको बताती है। तो आपको ये चीज समझ में आई कि कौन सा वाइब्रेशन आपका एक्टिव हो रहा है, कौन सा इनएक्टिव। बस आपने किसके टर्म में देखना है, पोलराइजेबिलिटी के टर्म में देखना है कि आपको क्या है, मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा है तो आपको पोल्स में कोई ना कोई चेंज मिलना चाहिए, पोलराइजेबिलिटी चेंज होनी चाहिए। यही बात आपको सिलेक्शन रूल बोलता है रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए। अगर आपका पोल्स चेंज हो रहा है देन आपका वाइब्रेशन एक्टिव कंसीडर किया जाएगा, अदरवाइज वो इनएक्टिव हो जाएगा। इतना सिंपल सा समझ में आया आपको? होप आपको समझ में आया होगा लेक्चर, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो अभी हम लेक्चर को यहीं पे फिनिश करते हैं। यही था आपका selection rule for Raman spectroscopy. आपसे पूछा जाता है तो थ्योरी मटेरियल मैं आपको शेयर कर ही देती हूँ, साथ ही साथ आप एग्जाम्पल की हेल्प से भी चीजों को समझा सकते हैं। तो अभी हम लेक्चर को यहीं फिनिश करेंगे, मिलेंगे, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।